नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 38 घंटे का पूर्ण लॉकडाउन शुरू। कोरोना वायरस संक्रमण से सुरक्षा के लिए झारखंड सरकार के द्वारा घोषित साप्ताहिक लॉकडाउन शुरू हो गया है। बता दें, इसके तहत शनिवार की शाम चार बजे से सोमवार की सुबह छः बजे तक यानी अड़तीस घंटे का पूर्ण लॉकडाउन रहेगा। यह लगातार तीसरा सप्ताह होगा जब अड़तीस घंटे का पूर्ण विकेट लॉकडाउन लगेगा। लॉकडाउन की इस अवधि में दूध व मेडिकल संबंधित दुकानों, अस्पताल, नर्सिंग होम को छोड़कर राज्य की सभी प्रकार की दुकानें बंद रहेंगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है और इसका असर दिख भी रहा है। इसका आने वाले दिनों में और भी असर दिखेगा। राज्य में दिन में धूप खिल रही है और दोपहर के बाद बारिश हो रही है। इसमें वज्रपात की आशंका रहती है। मौसम विभाग ने इससे बचने की सलाह दी है। बता दें, झारखंड में 27 जून को पश्चिमी हिस्से में भारी बारिश भी हो सकती है। झारखंड में माध्यमिक परीक्षा के लिए परीक्षा फॉर्म की तिथि जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने माध्यमिक परीक्षा 2021 के लिए पंजीयन व परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि घोषित कर दी है। बता दें, परीक्षार्थी बिना विलंब शुल्क के 26 जून से 8 जुलाई तक फॉर्म जमा कर सकते हैं। विलंब शुल्क के साथ 9 जुलाई से 16 जुलाई तक की तिथि निर्धारित की गई है। ये परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन जमा होगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने माध्यमिक परीक्षा 2021 के लिए रजिस्ट्रेशन एवं परीक्षा फॉर्म जमा करने की तारीख का ऐलान कर दिया है। तीसरी लहर के खिलाफ जंग जीतने की तैयारी। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren की निगरानी में कोरोना की संभावित तीसरी लहर के खिलाफ जंग जीतने की तैयारी चल रही है। मुख्यमंत्री अस्पतालों में की जा रही व्यवस्थाओं की निगरानी कर रहे हैं। अधिकारियों को जल्द से जल्द सरकारी अस्पतालों में बच्चों के अनुकूल पेडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट लगाने का निर्देश दिया गया है। बता दें, डॉक्टरों, विशेषज्ञों और वैज्ञानिकों को आशंका है कि तीसरी लहर बच्चों को काफ़ी हद तक प्रभावित कर सकती है। रांची बनेगी हरी भरी, रांची मेरी जिम्मेदारी अभियान शुरू। रांची शहरी क्षेत्र को हरा भरा बनाने के लिए मेरी रांची मेरी जिम्मेदारी अभियान शुरू किया जा रहा है। बता दें, इसकी पहली बैठक शनिवार को होगी। भारतीय वन सेवा के अधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी की पहल पर राजधानी के कई प्रतिष्ठित लोगों और संस्थाओं ने इसमें अपनी हिस्सेदारी देने पर सहमति दी है। बता दें, रांची पूरे देश में सबसे कम वृक्ष वाली राजधानियों में से एक है। पिछले दो तीन दशक और आज की रांची में काफ़ी बदलाव आया है। झारखंड में तीसरी लहर अगस्त महीने में रहेगा पीक पर। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए रिम्स क्रिटिकल केयर विभाग व टास्क फोर्स ने रिम्स प्रबंधन को आगाह किया है। बता दें, देश के प्रतिष्ठित संस्थान आईआईटी व विशेष डॉक्टरों ने 15 जुलाई के बाद देश में तीसरी लहर की आशंका जताई है। इसको देखते हुए रिम्स के डॉक्टर की चिंता भी बढ़ गई है। बता दें, क्रिटिकल केयर विशेषज्ञों का मानना है कि कोरोना की पहली लहर झारखंड में देरी से पहुंची, इसलिए इसका फैलाव कम होने को मिला। बता दें, वहीं दूसरी लहर देश व झारखंड के करीब करीब एक साथ आई।
गढ़वा में भालू ने तीन ग्रामीणों को ले ली जान। झारखंड के गढ़वा जिले में भालू के हमले से तीन ग्रामीणों की मौत की सूचना है। बता दें, घटना गढ़वा जिले के भंडरिया थाना अंतर्गत बड़गढ़ के बरकोला गांव की है। यहां भालू के हमले से तीन ग्रामीणों की मौत हो गई है। इसके अलावा एक महिला समेत तीन लोग घायल भी हैं। घटना शुक्रवार की देर शाम की बताई जा रही है। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। झारखंड में रेडियो व दूरदर्शन पर होगा शैक्षणिक कार्यक्रम का प्रसारण। सरकारी स्कूलों के बच्चों के लिए आकाशवाणी तथा दूरदर्शन पर शैक्षणिक सामग्री का प्रसारण 28 जून से शुरू होगा। बता दें, इसके लिए तैयारी पूरी कर ली गई है। हमारा रेडियो हमारा विद्यालय कार्यक्रम के तहत आकाशवाणी के राज्य के सभी पाँच स्टेशनों रांची, जमशेदपुर, चाईबासा, डाल्टनगंज एवं हजारीबाग के अलावा भागलपुर से सुबह और शाम शैक्षणिक सामग्री का प्रसारण होगा। बता दें, सुबह में नौ से दस बजे के बीच दस मिनट तथा शाम में साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे के बीच दस मिनट का यह प्रसारण होगा। इसी तरह हमारा दूरदर्शन तथा हमारा विद्यालय कार्यक्रम के तहत दूरदर्शन में सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक शैक्षणिक सामग्री का प्रसारण कथावार होगा। आवासीय विद्यालय में दाखिला के लिए तारीख तय। नेतरहाट आवासीय विद्यालय एवं इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय की तर्ज पर झारखंड के अलग अलग प्रमंडलों में स्थापित बालक व बालिका आवासीय विद्यालय में कक्षा छठवीं में नामांकन के लिए लिखित परीक्षा आयोजन की जाएगी। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश के आलोक में झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से परीक्षा में शामिल होने के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। इसके अलावा माध्यमिक परीक्षा इक्कीस के लिए भी आवेदन करने की तिथि घोषित कर दी गई है। बता दें, सभी आवेदन ऑनलाइन भरे जाएंगे। 26 जून से 8 जुलाई तक भरे जा सकते हैं। झारखंड में अंठानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में तीन मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार एक सौ दस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह सौ तेरह है। भारत में उनचास हज़ार सात सौ एक नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख इक्यासी हज़ार तीन सौ सैंतीस है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तीन सौ बावन, पूर्वी सिंहभूम एक सौ चौबीस, हजारीबाग इकसठ, बोकारो छियालीस, धनबाद सैंतालीस, रामगढ़ चौदह, पश्चिमी सिंहभूम तेईस, कोडरमा सात, पलामू सोलह, देवघर तैंतालीस, गुमला बावन, गिरिडीह इक्कीस, लातेहार सत्ताईस, खूंटी सात, सरायकेला खरसावां अट्ठाईस, सिमडेगा अट्ठासी, गढ़वा पैंतीस, लोहरदगा पच्चीस, चतरा चौबीस, गोड्डा छः, जामताड़ा उन्नीस, साहेबगंज सत्रह, दुमका तीस, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं। रांची को मिली smart city leadership award. Bharat सरकार के केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने India smart city award contest award 2020 की घोषणा कर दी है। बता दें, केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन की छठी वर्षगांठ के मौके पर इस अवार्ड की घोषणा की। इस बार स्मार्ट सिटी रांची को स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड से नवाजा गया। शुक्रवार को नई दिल्ली से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से स्मार्ट सिटी मिशन की छठी वर्षगांठ के मौके पर भारत सरकार के केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी और केंद्रीय सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा की मौजूदगी में आईएससी अवार्ड 2020 की घोषणा की गई। झारखंड के हर जिलों में सोलर प्लांट लगाकर 900 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की तैयारी। झारखंड देश का पहला राज्य होगा जिसके हर जिले में सोलर प्लांट स्थापित किया जाएगा। बता दें, इससे राज्य में बिजली की कमी को काफ़ी हद तक पूरा किया जा सकेगा। राज्य में बिजली की वर्तमान औसत मांग 2050 मेगावाट है। इस मांग को आधार बनाते हुए अभी राज्य में 900 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। इस संबंध में मुख्यमंत्री hemant Soren ने ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव अविनाश कुमार को विस्तृत कार्य योजना बनाकर लक्ष्य हासिल करने की दिशा में तेजी से काम करने का निर्देश दिया है। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के अभ्यर्थियों को मिलेगा ताउम्र मान्यता। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा डेटेड अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट की मान्यता ताउम्र रहेगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने प्रस्ताव तैयार कर कार्मिक विभाग भेजा है। कार्मिक विभाग की सहमति के बाद कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। इसके बाद इसे लागू किया जा सकेगा। बता दें, राज्य में अभी करीब एक लाख एक हजार टेट पास अभ्यर्थी हैं, जिनके सर्टिफिकेट की मान्यता ताउम्र रहने वाली है। एक जुलाई से 50 प्रतिशत क्षमता से बस संचालन की मिले अनुमति। बस संचालन की परेशानी को लेकर शनिवार को कडरू रोड स्थित चैम्बर भवन में बैठक हुई। बैठक में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह में झारखंड में अंतर जिला और अंतर्राज्यीय बस सेवा शुरू नहीं होने को परिवहन व्यवसाय के लिए चिंतनीय बताया गया। बता दें, झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren से एक जुलाई से 50 प्रतिशत क्षमता के साथ बस के परिचालन की अनुमति देने की मांग की गई। Jac board tenth twelfth result रद्द होने के बाद ही स्टूडेंट दे सकेंगे फिर से परीक्षा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के रिजल्ट से जो छात्र छात्रा असंतुष्ट होंगे वह अपना रिजल्ट रद्द करवाने के बाद ही फिर से परीक्षा दे सकेंगे। उस परीक्षा में जो अंक उन्हें आएगी वही मान्य होंगे। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने शनिवार को मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के रिजल्ट तैयार करने को लेकर गाइडलाइन जारी कर दिया है। इस गाइडलाइन के आधार पर स्कूलों को तैयारी शुरू करने का निर्देश दे दिया गया है। हालांकि राज्य सरकार की ओर से अभी औपचारिक सहमति नहीं मिल सकी है। झारखंड में अगले एक साल तक डॉक्टर नहीं होंगे रिटायर। झारखंड में अगले एक साल तक डॉक्टर रिटायर नहीं होंगे। बता दें, सरकार ने डॉक्टरों की किल्लत को दूर करने के लिए रिटायर होने वाले डॉक्टरों को सेवा विस्तार देने का निर्णय लिया है। फैसले के मुताबिक ऐसे गैर शैक्षणिक और शैक्षणिक डॉक्टर जो मई 2021 से सितंबर 21 के बीच रिटायर होने वाले हैं, उनका रिटायरमेंट मार्च 2022 तक एक्सटेंशन कर दिया गया है। पारा शिक्षक एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने कहा है कि राज्य के पारा शिक्षक शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आगमन से काफ़ी खुश हैं, लेकिन मंत्री के आने के बाद भी सरकार के द्वारा पारा शिक्षकों का स्थायीकरण वेतनमान को लेकर आगे न बढ़ पाने से वह काफ़ी दुखी हैं। मोर्चा के सदस्य संजय दुबे ने शनिवार को कहा कि विगत वर्षों में राज्य में निरंतर पारा शिक्षकों की मौत हो रही है, लेकिन सरकार के द्वारा उनके परिजनों को एक रुपये भी नहीं मिल पाता है।
पारा शिक्षक विगत 20 वर्षों से सेवारत हैं, प्रतिवर्ष आंदोलन भी कर रहे हैं। धन्यवाद।